स्वागत है आप सभी का आज की इस नए क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र है, उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है क्वेश्चन और आंसर। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको एग्जाम में इन क्वेश्चनों में से काफ़ी मदद मिलेगी। एक दो क्वेश्चन आपको जो मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, ये ध्यान में रखिएगा। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन हम आप लोगों को बताएंगे और उसका आंसर भी बताएंगे, समझाने का भी प्रयास करेंगे। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन नॉलेजफुल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वीडियो को पूरा देखेंगे जरूर, ठीक है, जिन भी छात्रों का एग्जाम है, ठीक है। चलिए, ये जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे समाजशास्त्र के हैं, ठीक है। समाजशास्त्र के जो सेमेस्टर वाले छात्र हैं या फिर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर वाले के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस बार सब्जेक्टिव एग्जाम का पैटर्न है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन लघुत्तरीय और अति लघुत्तरीय बेस के हैं, हालांकि विस्तृत वाले ज़्यादा लंबे हैं तो वो मैं नहीं बता रहा हूँ, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लेकिन ये अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय बेस के हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन आज की इस वीडियो में मैंने रखा है कि परिवार के प्रकार बताइए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में परिवार से संबंधित हंड्रेड परसेंट एक नया क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो परिवार के प्रकार बताइए, इसके बारे में क्या मतलब है समझते हैं डिटेल में। लिखा है कि आंसर में, उत्तर में कि मानव को सामाजिक प्राणी, ठीक है, मानव को सामाजिक प्राणी बनाने में परिवार की भूमिका अद्वितीय है। यह सबसे अधिक सार्वभौम है, यह सभी समाजों में तथा सभी कालों में पाया जाता है। परिवार के निम्नलिखित प्रकार हैं, यानी ये बताया जा रहा है मानव को सामाजिक प्राणी बनाने में परिवार की भूमिका अद्वितीय है, यानी कि दूसरी स्थान पे दिया गया है, ठीक है, परिवार को। और लिखा है यह सबसे अधिक सार्वभौम है, यानी कि सबसे अधिक ये सर्व, जो सार्वभौम का मतलब कि सार्वजनिक है, ठीक है, ये सब लोग जानते हैं। और यह सभी समाजों तथा सभी कालों में पाया जाता है। यह सभी समाज में, चाहे वो जिस प्रकार का समाज हो, चाहे जिस प्रकार की सोसाइटी हो, यह सभी, ठीक है, समाजों में पाया जाता है। और परिवार के निम्नलिखित प्रकार है, जो कि एक एक करके हम आपको सारे बताएंगे। पहला है एकीकरण परिवार, फिर इसी तरह नेक्स्ट करके बताएंगे, लेकिन इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। एक ही जो एक ही, ठीक है, एकाकी परिवार होता है वो क्या होता है उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। न्यूक्लियर फैमिली, ठीक है, लिखा है कि एकाकी परिवार जो होता है यह परिवार का सबसे छोटा रूप होता है या छोटा रूप है। इसकी संरचना पति पत्नी एवं आश्रित बच्चों की होती है। जब बच्चे बालिग हो जाते हैं तो वे अलग परिवार का निर्माण करते हैं। आधुनिक समाजों में इसका प्रचलन अधिक है या हो, ठीक है, अधिक है। जनजात में यह पाया जाता है, ठीक है, ये जनजात में भी यह पाया जाता है। तो इसका कहने का मतलब एक है, ये है कि एक ही जो एकाकी परिवार होता है, एकीकरण परिवार आप अपनी भाषा में समझ लीजिएगा, वो होता है सबसे छोटा रूप होता है, ठीक है, परिवार का। इसमें इसकी जो संरचना होती है वह पति पत्नी की होती है एवं आश्रित बच्चों की होती है, यानी कि छोटे बच्चे की। जब वो बालिग हो जाते हैं यानी बड़ी हो जाते हैं तब उनको अलग परिवार का निर्माण हो जाता है। तो कुल मिला के पति पत्नी, ठीक है, और बच्चों का संयुक्त जो बालिग नाबालिग होते हैं उनका एकीकरण परिवार होता है, उसे ही कहते हैं एकीकरण परिवार या फिर एकाकी परिवार। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसका प्रचलन सभी समाजों में है, ठीक है। और लिखा है कि संयुक्त परिवार क्या होता है, यानी कि ज्वाइंट फैमिली। इसके बारे में लिखा है यह परिवार का वह रूप है जिसमें कम से कम तीन पीढ़ियां के लोगों का सम्मान, ठीक है, समान निवास हो, ठीक है, समान निवास हो, एक रसोई हो, एक आर्थिक इकाई हो, सामान्य पूजा में भाग लेते हो और परस्पर रक्त संबंधों में ठीक बंधे हो। ऐसे परिवार को पूरी सत्ता एक मुखिया से केंद्रित होती हो। भारतीय समाज में यह अधिक पाया जाता है। मालाबार में नायरों में भी इनका प्रचलन है। तो ठीक है, मालाबार के नायरों में भी इनका प्रचलन, यानी कि जो भी ये स्टेट हो या फिर स्टेट तो नहीं है, ये अलग राज, दूसरे देश का राज्य हो सकता है, दूसरा देश हो सकता है, ठीक है। तो वहाँ पर भी इसका प्रचलन है, जो यहाँ पर बताया गया मालाबार के नायरों में भी इसका प्रचलन है। तो हालांकि हम मेन पॉइंट पढ़ते हैं कि ज्वाइंट फैमिली, आप सभी को मालूम ज्वाइंट फैमिली का नाम आते ही आप लोगों के दिमाग में समझ जाते हैं कि इसका मतलब क्या है। ज्वाइंट यानी कि जहाँ पर कई लोग, यानी कि कई पीढ़ियों के लोग समा एक साथ रह रहे हों। तो इसमें जो आप लोग इसको आंसर जो एग्जाम में आ गए तो बना बना के भी लिख सकते हैं, हालांकि एग्जैक्ट आप लोगों को नहीं मालूम है, ठीक है। जो पढ़ी लिखी भाषा में है उसका जो सेंटेंस बनेगा वो दूसरी तरह बनेगा, आप लोग एग्जाम में दूसरी तरह भी लिख सकते हैं, तब भी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। ज्वाइंट फैमिली का मतलब होता है यह परिवार वह रूप है जिसमें कम से कम तीन पीढ़ियाँ, यानी कि तीन पीढ़ियाँ, यानी जैसे आप लोग एग्जाम्पल के तौर पर रख लीजिए बाबा, उसके बाद माता, उसके बाद उसके बच्चे, यानी कि तीन, यानी कि पहली पीढ़ी जैसे कि आप लोग बाबा बुलाते हैं, ठीक है। दूसरी पीढ़ी हो जाती है जिसमें आप लोग बोलते हैं पापा, और तीसरी जो पीढ़ी हो जाती है वो यानी कि पापा के जो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो ये तीन पीढ़ियाँ हो गई, ठीक है। तो ये हो गई तीन पीढ़ियाँ, यानी कि इसी को कहते हैं जॉइंट फैमिली, ठीक है। और लिखा है कि तीन पीढ़ियों के लोग समान निवास हो, यानी कि एक ही घर में रह रहे हो, एक रसोई हो, आर्थिक रूप से यानी कि पैसों का कोई भी प्रॉब्लम हो तो एक दूसरे का साथ दे सकें, सामान्य पूजा में भाग लें, यानी कि जब भी पूजा पाठ हो घर पे तो उसमें सभी लोग उपस्थित हों, भाग लें, ठीक है। और परस्पर रक्त संबंधों में बांधे हों, यानी कि एक ही, ठीक है, एक ही खून, मतलब कि एक ही खून के होने चाहिए, जब भी किसी की ज़रूरत पड़े तो तो देंगे ही, मान लीजिए, ठीक है। परस्पर रक्त संबंधों में बंधे हो, यानी कि बोलते नहीं कि आप में मेरा रक्त, यानी आप में मेरा खून दौड़ रहा है, तो वो वाली भाषा यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। तो वो सभी रक्तों में यानी खूनों में बंधे हों। ऐसे में परिवार की पूरी सत्ता एक मुखिया केंद्रित हो, यानी कि जो भी तीन पीढ़ियों को हैं, ठीक है, संयुक्त परिवार में तीन पीढ़ियाँ जो हैं, बाबा, उसके बाद आ, उसका बेटा, उसके बाद उसके नाती, तो ये हो गए तीन पीढ़ियाँ। और इसमें बताया जा रहा है उसमें एक मुखिया हो, यानी कि मेन हेड, घर का एक हेड हो, उसी से पूछकर हर काम किए जाएं, भले ही कि ए, करे वो अपने मन का, लेकिन एक बार वो घर से यानी कि जो मुखिया है उससे पूछ ले, तो ये एक मुखिया होता है उसमें। भारतीय समाज में अधिक पाया जाता है, ओके। तो ये रहा संयुक्त परिवार। नेक्स्ट देखते हैं विस्तृत परिवार, यानी कि एक्सटेंडेड फैमिली। लिखा है यह परिवार वह रूप है जिसमें कई परिवार एक वंशानुक्रम से, ठीक है, वंशानुक्रम आक्रम से यानी इसका मतलब हो गया वंशा के अनुसार, वंशा अनुक्रम के अनुसार संबंधित होते हैं, किंतु निवास के रूप में उनसे कुछ परिवार अलग इकाई में बटे रहते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि इसके अंतर्गत विभिन्न पीढ़ियों के परिवार आ जाते हैं। उनमें कुछ निकट पीढ़ी वाले एक निवास एवं एक आर्थिक इकाई में भी रह सकते हैं, कुछ पृथक इकाई के रूप में बटे होते हैं, किंतु एक वंशानुक्रम के भावना उन्हें एक सूत्र में बांधे रहती है। इसका प्रचलन अफ्रीकी समाजों में देखा जाता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया, विस्तृत परिवार का मतलब हो गया कि ये सिमिलैरिटी है ज्वाइंट फैमिली की तरह ही, उसमें भी कई पीढ़ियों की यानी कि कई वंशा, ठीक है, बोलते नहीं अनुवंश, जो वंश हो एक दूसरे का वंश यानी कि पूर्वज लोग, ठीक है, तो वो पूर्वज लोग एक ही मतलब कि उनका जो पूर्वज हो एक ही सबके अंदर ब्लड जो है यानी कि रक्त जो बोलते नहीं कि मेरे बॉडी में या फिर की बॉडी में मैं उनका ही खून दौड़ रहा है, ठीक है, बोलते नहीं आप लोग गाँव में, ठीक है, तो उसमें यही बताया जा रहा है कि वंश, ठीक है, कई वंश जो होते हैं उसमें कुछ लोग जैसे कि दूसरी जगह रह रहे हों, कुछ लोग दूसरी जगह रह रहे हों, कुछ लोग दूसरी जगह हो रहे हैं, लेकिन हैं एक ही फैमिली, तो इसको बोला जाता है विस्तृत परिवार, जो कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। लिखा है एक निवास एवं आर्थिक इकाई में भी रह सकते हैं, ठीक है, और लिखा है कि मेन पॉइंट, किंतु एक वंशानुक्रम की भावना उन्हें एक सूत्र में बांधी रहती है, यानी कि वंश जब वंश है तो उस हिसाब से इनको एक सूत्र में यानी एक इकाई में बांधे रहता है, तो उसे कहते हैं विस्तृत परिवार, यानी कि अलग अलग रह रहे हो लेकिन हो एक ही वंश के, कुल मिला के ये मतलब हो गया, ठीक है। लिखा है कि मिस-, मिश्रित परिवार यानी कि मिक्स्ड फैमिली, लिखा है कि यह परिवार का वह रूप है जिसकी संरचना एकाकी परिवार की ही है, किंतु मानसिक रूप से संयुक्त परिवार से जुड़े होते हैं। भारतीय नगरों में ऐसे परिवार की संख्या बढ़ रही है। सैद्धांतिक, ठीक है, रूप में यह परिवार संयुक्त या बृहद परिवार की इकाई होते हैं, परंतु व्यवहारिक रूप में या एकाकी परिवार के रूप में कार्य करता है। मानसिक रूप से संयुक्त परिवार से जुड़े होने के कारण विवाह, श्रद्धा या अन्य कार्यक्रम में भाग ले, ले लेते हैं, परंतु यह भाग लेना प्राय औपचारिक होता है। तो ये रहा मिक्स्ड फैमिली, यानी कि कभी आए कभी नहीं आए, ठीक है, और एकाकी परिवार के कार्य, ठीक है, एकाकी परिवार के रूप, जैसे कि एकाकी परिवार होता है, ठीक है, छोटा, उसी प्रकार ये भी हो गया, यानी कि जैसे कि आप लोग कह सकते हैं कि काफ़ी लोग हैं घर में, तो वो क्या हुआ ना कि कुछ लोग जैसे कि भाई भाई हैं तो वो अलग रह रहे हैं, उसके बाद दूसरे भाई भाई हैं वो अलग रह रहे हैं, उनके एक बच्चा है, तो इस तरह का ये बताया जा रहा है कि मिश्रित मिक्स्ड फैमिली, ठीक है। तो कुल मिला के आप समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वो कभी मान लो कि एक कोई कार्यक्रम हो, विवाह शादी हो, तो सब लोग एक में उपस्थित हों, ठीक है, तो कार्यक्रम में भाग लें, तो उसको कहेंगे मिक्स्ड फैमिली। तो कुल मिला के ये रहे परिवार के भाग, जो भी आई होप मेरी भाषा में जो मैंने प्रयास किया आपको समझाने का, आपको समझ में आ गया होगा। फिलहाल आप लोग अपनी भाषा में भी डिटेल में लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पॉइंट मिलना चाहिए, तो आप लोग इतने एक्सपर्ट हैं कि लिख लेंगे, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि विवाह के समाजशास्त्रीय महत्व की विवेचना कीजिए।
तो विवाह से संबंधित आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये मैं जहाँ कहूँ जहाँ पर लिख दूँ, परिवार, विवाह, इनसे संबंधित एक एक चैप्टर है जिससे संबंधित क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे ही पूछे जाना है। चलिए इसके बारे में समझते हैं क्या है। विवाह के समाजशास्त्रीय महत्व की विवेचना कीजिए। आंसर में आप लोगों को लिखना है कि परिवार बनाने के लिए दो या दो से अधिक, ध्यान दीजिएगा, परिवार बनाने के लिए दो या दो से अधिक स्त्री पुरुषों में आवश्यक संबंध जिसमें यौन संबंध भी सम्मिलित होता है, स्थापित करने और उसे स्थिर रखने की कोई ना कोई संस्थापक व्यवस्था प्रत्येक समाज में पाई जाती है, जिसे विवाह कहते हैं। यानी कि जब कोई स्त्री या फिर पुरुष जब वो संबंध होता है उनका, तब उससे पहले विवाह की प्रक्रिया होती है। विवाह होने के बाद वो हर समाज में होती है। विवाह होने के बाद उनकी जो परिवार है, उनकी जो फैमिली है, वो बढ़ने लगती है, ठीक है। तो उसी को बताया जा रहा है यहाँ पर लिखा है विवाह प्रत्येक समाज, चाहे वो आदिम समाज हो या सभ्य समाज हो, ठीक है, समाज की संस्कृति या एक आवश्यक अंग होता है, क्योंकि यानी कि ये, ये जो है वो एक प्रकार का अंग होता है, ठीक है, क्योंकि यह वह है कि जिसके आधार पर समाज की विवाह एक अंग होता है, ठीक है, जिसके क्योंकि यह वह है जिसके आधार पर समाज की प्रारंभिक इकाई, यानी कि जो समाज की है वो प्रारंभिक इकाई होती है, परिवार का निर्माण करती है। विवाह के समाजशास्त्रीय महत्व को निम्नलिखित भागों में विभक्त किया जा रहा, विभक्त करके समझा जा सकता है, जो कि पॉइंट वाइज करके यहाँ पर लिखा है। पहला है जो कि है वो व्यवस्थित यौन संबंध। तो इसमें पढ़ते हैं क्या लिखा, लिखा विवाह की सहायता से यौन संबंधों को व्यवस्थित किया जाता है। विवाह एक ऐसी संस्था है जिसके द्वारा समाज में लैंगिक, ठीक है, स्वेच्छाचारिता को समाप्त करके, ठीक है, स्वच्छता चारिता को समाप्त करके स्त्री पुरुष के यौन संबंधों को सामाजिक और कानूनी तौर पर स्वीकृति प्रदान की जाती है। यानी कि समाज के भी तौर पे और कानूनी तौर पर भी इसे स्त्री पुरुष के यौन संबंधों को स्वीकार किया जाता है, ठीक है। और लिखा है कि दूसरा नंबर है कि बच्चों को वैधता प्रदान करना। लिखा है विवाह और सामाजिक संस्था हैं जो बच्चों को वैधता प्रदान करने में सहायक हैं। विवाह संस्था के पहले यौन संबंध स्थापित करने से यह समस्या पैदा होती है कि बच्चों की देखभाल कौन पुरुष करेगा, ठीक है, बच्चों की देखभाल कौन करेगा, ठीक है, पुरुष करे। विवाह संस्था के बाद यह समस्या हल हो जाती है, ठीक है। और नेक्स्ट इसी पॉइंट है, पढ़ते हैं देखते हैं कौन सा नेक्स्ट पॉइंट है। लिखा है कि प्रजाति की निरंतरता, ठीक है, प्रजाति की निरंतरता में पढ़ते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखने में विवाह का महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि यदि विवाह संस्था या कार्य न करे तो सृष्टि का क्रम ही समाप्त हो जाए। यानी इसमें बताया जा रहा है कि विवाह ना हो, ठीक है, क्योंकि यदि विवाह संस्था या कार्य न करे, यानी कि जो संस्था है वो विवाह का कार्य ना करे तो सृष्टि का क्रम ही समाप्त हो जाएगा। यानी कि जब शादी नहीं होगी तो आगे की जनरेशन नहीं बढ़ेगी, तो इसलिए कहा जा रहा है कि सृष्टि की समापन हो जाएगा, यानी कि कोई रह ही नहीं जाएगा, ठीक है। और लिखा है कि मानसिक संतोष प्रदान करना। लिखा है कि विवाह संस्था व्यक्ति को लैंगिक संतोष प्रदान करती है, क्योंकि सामुदायिक लैंगिकता से व्यक्ति को मानसिक संतोष नहीं मिलता है, अन्यथा व्यक्ति वैश्यालय में जाकर ही यौन संबंधी इच्छाओं की पूर्ति करके संतुष्ट प्राप्त कर लेते हैं। इसके बारे में डिटेल में नहीं जाऊंगा, एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आप लोग इतने एक्सपर्ट हैं तो इसके बारे में अधिक आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। और लिखा है कि आर्थिक सहयोग, लिखा है कि विवाह व्यक्ति को आर्थिक सहयोग में भी सहायता करता है। इस संस्था के कारण ही व्यक्ति को पारिवारिक उत्तरदायित्व का ज्ञान होता है, इससे परिवार की आर्थिक दशा मजबूत होती है। यानी कि बोलते नहीं है कि इस बच्चे की शादी कर लो, एज हो गई है, तब अगर वाइफ आ जाएगी इसकी तो वो खुद ही खुद अपने पैर पर खड़ा हो जाएगा, संभल जाएगा। तो वही भाषा यहाँ पर बताई गई है कि विवाह को, विवाह व्यक्ति को आर्थिक रूप सहयोग से भी सहायता करता है। यानी कि आर्थिक रूप का मतलब ये हो गया कि कहते हैं कि अब शादी कर दो इसकी और ये खुद ही कमाने लगेगा और ये पैसा कमाने लगेगा, तो आर्थिक स्थिति उसी के बारे में बता दे रहे हैं कि आर्थिक स्थिति सही हो जाती है विवाह से। कहने की बात है, हालांकि जिसको नहीं करना वो नहीं करेगा, उसकी हो या फिर ना हो, ठीक है। और लिखा है कि इस संस्था के कारण ही व्यक्ति को पारिवारिक उत्तरदायित्व का ज्ञान होता है, यानी कि परिवार क्या होता है, उसका हेड होने पर, बच्चे होने पर उसको मतलब समझ आता है कि अब हमारी शादी हो गई, हमारे बच्चे हो गए, तो इसके बारे में उसको उत्तरदायित्व समझ में आता है, ठीक है। इसके परिवार की आर्थिक दशा भी मजबूत होती है, ओके। आर्थिक दशा का मतलब ये हो गया कि आप लोगों की जब कमाएंगे तो पैसा आपके पास आएगा तो आर्थिक दशा मजबूत होगी ही, ठीक है। लिखा है कि भारतीय दृष्टिकोण, लिखा है कि भारतीय दृष्टिकोण, अगला पॉइंट है कि भारतीय दृष्टिकोण के आधार पर विवाह के बाद ही व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है। इससे पहले व्यक्ति अपूर्ण रहता है। गृहस्थ जीवन से ही व्यक्ति पूर्णता को प्राप्त, ठीक है, पूर्णता को प्राप्त कर लेता है। इसके अतिरिक्त विवाह का महत्व समाज में अन्य कारणों से भी है, जैसे विवाह के द्वारा व्यक्ति को मानव वैज्ञानिक संतोष प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त विवाह के द्वार, ठीक है, द्वारा आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक कर्तव्यों की पूर्ति की जाती है। विवाह समाज के मूल्यों तथा आदर्शों को निर्धारित कर इनकी रक्षा करता है। तो ये है भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से विवाह के मतलब, ठीक है, भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से विवाह का मतलब, ओके। तो ये रहे मेन मेन पॉइंट जो कि थे आप सभी के विवाह के समाजीय स्तर के महत्व क्या है उसके बारे में अलग अलग, ठीक है, अलग अलग भाषा, ठीक है, आप लोग कह सकते हैं कि अलग अलग पॉइंट से अलग अलग एक्सप्लेशन, ठीक है, एक्सप्लेन जो मैंने किया है अलग अलग पॉइंट जो थे इसके बच्चों को वैधता के प्रदान करना, फिर है कि प्रजाति की निरंतरता के अनुसार, मानसिक संतोष प्रदान के अनुसार, आर्थिक सहयोग के अनुसार, भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार। तो ये रहे छः पॉइंट जो कि आपको याद रखने हैं। मेन पॉइंट याद रखेंगे तो आगे आप लोग उसके बारे में डिटेल में लिख सकेंगे, ठीक है। चलिए देख लें अगला क्या क्वेश्चन है। लिखा है कि क्या हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है, विवेचना कीजिए। तो इसमें कहने का मतलब यह है कि क्या हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है, क्या धार्मिक संस्कार है, उसके बारे में डिटेल में लिखना है। तो चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा, मेन मेन पॉइंट आपको समझाएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। लिखा है कि हिंदू विवाह की, ठीक है, हिंदू विवाह की प्राकृत, ठीक है, प्राकृत धार्मिक है। हिंदू विवाह के उद्देश्य एवं रूपों का अवलोकन करने पर ज्ञात होता है कि वह एक धार्मिक संस्कार है, ठीक है। कपाड़ी, ठीक है, कपाड़ियाने ने लिखा है, यानी कि एक समाजशास्त्री है, इन्होंने लिखा है, कपा, जिनका नाम है कपाड़ियाने, इन्होंने लिखा कि हिंदू विवाह एक, ध्यान दीजिएगा, लिखा है कि हिंदू विवाह एक संस्कार है यह पवित्र समझा जाता है क्योंकि यह तभी पूर्ण होता है जब कृत्य पवित्र मंत्रों के साथ किया जाए। यानी कि जो मंत्र होते नहीं है, जब विवाह होता है तो एक मंत्र भी आप लोगों को मालूम है कि उसमें जब शादी होती है तो आप सबको मालूम है कि पंडित मंत्र पढ़ते हैं, तो वही भाषा बताई जा रही है क्योंकि यह तभी पूर्ण होता है जब कृत्य पवित्र मंत्रों के साथ किया जाता है, ठीक है। ऐसे आप लोग तो बहुत लोग ऐसे कोर्ट मैरिज कर रहते हैं, अदर अदर ऑप्शन है, मैं कहना नहीं चाहूँगा, लेकिन जब पंडित के द्वारा नियम कानून से होती है तो उसे कहा जाता है एक भली भांत जो शादी होती है उसको कहा जाता है, ठीक है, विवाह। और लिखा है कि संस्कार का तात्पर्य है व्यक्ति का शुद्धिकरण, यानी कि संस्कार का मतलब हो गया कि उस बच्चे को या फिर उस इंसान को, उस आदमी को क्या संस्कार दिए गए हैं, ठीक है। संस्कार का मतलब शुद्धिकरण, यानी कि उसके अंदर क्या शुद्धता है, ठीक है। और लिखा विवाह भी विवाह भी अनेक संस्कारों में से एक संस्कार माना गया है, या गृहस्थ श्रम का प्रवेश द्वार है, ठीक है। निम्नांकित विशेषताएं निम्न, ठीक है, निम्नांकित विशेषताएं हिंदू विवाह को एक धार्मिक संस्कार के रूप में प्रकट करती हैं, जो कि इसकी निम्नवत विशेषताएं यहाँ पर दी गई हैं पॉइंट वाइज करके, जो आपको आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। पहला पॉइंट है, यानी कि पहली विशेषता जो है वो है धार्मिक कार्यों की अनिवार्यता, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि हिंदू विवाह सर्वप्रथम एक धार्मिक संस्कार, ठीक है, धार्मिक संस्कार इसलिए है कि जब तक कुछ विशेष अनुष्ठानों को पूरा नहीं किया जाता विवाह को वैध नहीं माना जाता। उदाहरण के लिए कन्यादान, परिग्रहण, होम और सप्तपदी इसी प्रकार के धार्मिक अनुष्ठान हैं। इनमें से प्रत्येक अनुष्ठान के समय पर, ठीक है, समय वर वधू के लिए एक धार्मिक जीवन व्यतीत करने की कामना की जाती है तथा वर वधू को उनके भावी कर्तव्यों का बोध कराया जाता है। यह विशेषता हिंदू विवाह को व्यक्तित्व के साधन अथवा धार्मिक संस्कार के रूप में स्पष्ट कराती है, यानी कि धार्मिक कार्य की अनिवार्यता, यानी कि जब कन्यादान होता है, फिर लड़की लड़का की जब शादी होती है तो वहाँ पर कन्यादान कराया जाता है और परिग्रहण कराया जाता है, जिसमें वर और वधू को, ठीक है, वर वर वधू को एक कर्तव्य में बांधा जाता है, एक कर्तव्य उनको आ, बताया जाता है कि एक कर्तव्य में उनको बांधा जाता है जिससे वो लोग अपना जीवन आगे का सफल यानी बना पाए, ठीक है। और लिखा विशेषता विवाह को व्यक्तित्व के साधन अथवा धार्मिक संस्कार के रूप में स्पष्ट करती है, ठीक है। यह एक धर्म के अनुसार, धार्मिक संस्कार के अनुसार ये विशेषता है वो स्पष्ट करती है। और लिखा है कि नेक्स्ट, इसी में नेक्स्ट विशेषता है कि आध्यात्मिक, ठीक है, आध्यात्मिक संबंध। लिखा है हिंदू विवाह एक प्रमुख विशेषता है कि हिंदू विवाह एक प्रमुख विशेषता है कि इसे पति पत्नी के भौतिक सुख का आधार माना जाता है। हिंदुओं की धारणा है कि विवाह एक आध्यात्मिक संबंध है या पति पत्नी के बीच एक ऐसा संबंध है जो कभी समाप्त नहीं होता बल्कि अनेक जन्मों तक अस्थायी रहता है। इस विश्वास के कारण पति पत्नी प्रत्येक परिस्थितियों में एक दूसरे के अनुकूल करने की कोशिश करते हैं। वे यौन संबंधों का उद्देश्य न मानकर पवित्रता की भावनाओं को अधिक महत्व देते हैं।
आध्यात्मिक संबंध, देखिए ये भी हिंदू विवाह का एक प्रमुख विशेषता है, जो कि पति पत्नी एक दूसरे के भौतिक सुख का आधार मानते हैं, यानी कि सुख दुख में एक दूसरे के साथ खड़े हों, ठीक है। एक दूसरे, जब भी पति को दुख हो यानी वर को दुख, कोई भी प्रॉब्लम हो तो वधु साथ दे, वधु की प्रॉब्लम हो तो वर साथ दे, तो कुल मिला के एक दूसरे पे आधारित हों, ठीक है, एक दूसरे के सुख और दुख में एक दूसरे का साथ दें, ठीक है। और इस विश्वास के कारण पति पत्नी प्रत्येक स्थितियों में, यानी कि कोई भी परिस्थिति आए तो एक दूसरे पर भरोसा करके उस चीज़ को करें या फिर एक दूसरे की मदद करें, ठीक है, अनुकूल करने की कोशिश करते हुए यौन संबंधों, यानी कि आप सभी को मालूम है कि यौन संबंधों को उद्देश्य, मेन उद्देश्य ना मानकर, ठीक है, ठीक है, यौन जो आप सभी को मालूम है जो यौन संबंध है उसको मेन उद्देश्य न मानकर पवित्रता की भावना को अधिक अधिक महत्व देते हैं, यानी कि जो भी नियम है, जो भी कानून है, जो हित में है, उसे ही मेन प्योरिटी यानी कि मेन पवित्रता की भावना को अधिक माना जाए या फिर मानते हैं या माना जाए, वो है मेन विशेषता जो कि आध्यात्मिक संबंध से आती है, ठीक है। ये रही आध्यात्मिक संबंध की मुख्य, यानी कि विवाह की आध्यात्मिक संबंध का मुख्य विशेषता, ये है दो नंबर विशेषता, ठीक है। तीन नंबर है कि विवाह संबंधों में अस्थायित्व। लिखा है हिंदू विवाह एक अस्थायी बंधन है जिसे जीवन पर्यंत निभाया जाता है या एक अटूट बंधन है जो आसानी से टूट नहीं सकता। इसमें एक और स्त्री को यह विश्वास दिलाया जाता है कि उसके पति के लिए उसका दान कर दिया गया है और दूसरी ओर पुरुष को किसी भी परिस्थिति में उसे उससे विवाह विच्छेद करने का अधिकार नहीं दिया जाता। विवाह के बाद परिवार में सभी धार्मिक क्रियाएं पति पत्नी के पारस्परिक सहयोग द्वारा संपन्न कराई जाती हैं और यह विश्वास किया जाता है कि जीवन साथी के अभाव में किसी भी व्यक्ति को धार्मिक क्रियाओं का पुण्य प्राप्त नहीं होता है। इसके फलस्वरूप हिंदू विवाह में अधिक अस्थायित्व आ जाता है। तो ये रहा विवाह संबंधों में जो आ, ठीक है, अस्थायित्व का मेन उद्देश्य, जो कि आप लोग समझ गए होंगे। फिलहाल इसमें बताया जा रहा है कि इसमें एक और स्त्री को ये यह विश्वास दिलाया जाता है कि उसके पति के लिए उसका दान कर दिया गया, यानी कि यह बताया जाता है कि आपसे आपकी शादी जिससे हो रही है, यानी लड़की पक्ष को, यानी कि लड़की को समझाया जाता है, स्त्री को समझाया जाता है कि आपका आपकी शादी हो गई है, तो उसको ये विश्वास दिलाया जाता है कि उसके लिए पति को उसको दान कर दिया गया है, ठीक है। और दूसरी ओर पुरुष को किसी भी परिस्थिति में उसे विवाह विच्छेद करने का कोई अधिकार नहीं है, कोई भी विवाह से संबंधित उसको न नाकार करने की, ठीक है, अधिकार किसी भी प्रकार का उसको अधिकार नहीं है। ये धार्मिक विवाह के बाद, ठीक है, विवाह के बाद परिवार में सभी धार्मिक क्रियाएं पति पत्नी के पारस्परिक सहयोग द्वारा संपन्न की जाती है, यानी कि दोनों के राजी खुशी के हिसाब से आगे की जो कार्यवाही होती है या फिर आगे की जो पारस्परिक धर्म की क्रियाएं होती है वो संपन्न कराई जाती हैं, ठीक है। तो इसी में नेक्स्ट जो विशेषता वो है सामाजिक स्थिति का निर्धारण। इसमें लिखा भारतीय समाज में व्यक्ति की, ठीक है, व्यक्ति की सामाजिक स्थिति का निर्धारण करने में विवाह को सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। परंपरागत रूप से विवाह के द्वारा ही व्यक्ति को परिवार की संपत्ति में अधिकार मिलता है, मिलता था और इसी के द्वारा उसे धार्मिक अनुष्ठानों ठीक है, धार्मिक अनुष्ठानों में भाग लेने का अधिकार दिया जाता है, ठीक है, अधिकार दिया जाता था। अब ठीक है, अविवाहिता यानी कि बिना शादी के अविवाहिता व्यक्ति को संदेश की दृष्टि से देखा जाता था तथा परिवार में भी उसे कोई स्थिति नहीं मिलती थी। विवाह एक ऐसा प्रवेश द्वार है जिसमें गुजरने के बाद ही व्यक्ति की पारिवारिक, सामाजिक, धार्मिक तथा आर्थिक स्थिति का निर्धारण होता है। हिंदू जीवन में स्त्रियों को विवाह से पहले किसी प्रकार के भी अधिकार नहीं दिए जाते हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे अधिकार होते हैं जो शादी के बाद भी दिए जाते हैं, जैसे पारिवारिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक, ये सारी जो चीज़ें होती हैं, ठीक है। इसमें जब शादी होने के बाद ही आप लोगों को समझ में आता है कि परिवार क्या होता है, समाज क्या होता है, धर्म क्या होता है और पैसे, आर्थिक स्थिति क्या होती है, ये सब विवाह के बाद ही समझ में आता है। और कुछ ऐसे नियम कानून होते हैं जो लड़की को या स्त्री को विवाह से पहले उसको जिम्मेदारी या फिर उसको अधिकार नहीं दिए जाते हैं, ठीक है। तो इसी में नेक्स्ट भी विशेषता जो आप लोग पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, ऋणों और, ठीक है, ऋणों और पुरुषार्थों का अधिकार, तो ये भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। फिलहाल इसके बारे में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर कितना लंबा वीडियो आज खींच दिए हैं। फिलहाल जो भी मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये सारे, अगर जितने भी मैंने क्वेश्चन आज इस वीडियो में बताए, इसको अगर अच्छे से समझ के जाते हैं तो आपको मैं गारंटी के साथ कहता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को 10 से 12 नंबर क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को 3 से 4 बार जरूर बाद में देख लीजिएगा, क्योंकि एक बार पढ़ाने से या आप लोगों को पढ़ने से या मेरे पढ़ाने से आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, 2-4 बार देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिक आपके माइंड में सेट हो जाएगा, ठीक है। और भी इसी तरह के क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, बस आप लोग हमसे जुड़े रहिएगा। कोई क्वेश्चन है कुछ रात कमेंट में पूछिए, Telegram का चैनल का लिंक उससे ज्वाइन हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।